हेलो गाइस, हम बात करने वाले हैं स्टॉक मार्केट की तीन ऐसी बड़ी कंपनियां जो आप लोगों को अपने आप में एक Monopoly Stocks देखने को मिल जाता है, कंपनियां देखने को मिल जाती है और इन कंपनियों का मार्केट शेयर बाकी लिस्टेड कंपनियों के कंपैरिजन में कई गुना ज़्यादा देखने को मिलता है। इसी के बारे में डिस्कशन करेंगे। सबसे पहली कंपनी आ जाती है Affle India। इस कंपनी का रिजल्ट आप लोगों के सामने है। मोबाइल एडवर्टाइजिंग सेक्टर से जुड़ी हुई कंपनी है। कंपनी का यहाँ पर से स्टैंडर्ड रिजल्ट है, सारी अमाउंट्स मिलियंस में बताई गई है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर रिजल्ट को कंपेयर करेंगे, ये इस क्वार्टर का रिजल्ट, ये पिछले क्वार्टर का रिजल्ट, ये पिछले साल सेम क्वार्टर का रिजल्ट देखने को मिल जाता है। कंपनी की इनकम की बात करें तो revenue from operation and other income को मिलाकर कंपनी का टोटल इनकम इस क्वार्टर के अंदर one thousand four hundred forty one point fifty one million rupees का कंपनी का टोटल इनकम है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी की इनकम में बहुत ही बड़ा यहाँ पर आप लोग बोल सकते हो जंप देखने को मिलता है। कंपनी की इनकम लगातार कंसिस्टेंसी के साथ बढ़ी है। बाकी इस कंपनी के एक्सपेंस की बात करें तो inventory and data cost and अलग-अलग बहुत सारे कॉस्ट को मिलाकर कंपनी का टोटल एक्सपेंस यहाँ पर देखने को मिलता है one lakh, one thousand, one hundred fifty four point twenty two million rupees का। जिस प्रकार से कंपनी की इनकम बढ़ी है वैसे वैसे करके कंपनी के एक्सपेंस भी बढ़ते हुए नजर आ जाते हैं। बाकी इस कंपनी के नेट प्रॉफिट की बात करें तो टैक्स एंड एक्सपेंशनल आइटम काटने के बाद कंपनी ने two hundred fourteen point seventy five million rupees का नेट प्रॉफिट जनरेट किया है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर कंपनी के नेट प्रॉफिट में एक अच्छा जंप है। बाकी पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी के नेट प्रॉफिट में 90% से ज़्यादा का जंप देखने को मिल जाता है। बाकी इस कंपनी के ईपीएस अर्निंग पर शेयर की बात करें 1.61 रुपीज़ पर कंपनी का शेयर का ईपीएस ट्रेड हो रहा है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले बहुत ही बढ़िया शो करता हुआ नजर आ जाता है। अभी यहाँ पर बात कर लेते हैं इस कंपनी का जो रेवेन्यू सेगमेंट है, किस सेगमेंट से कंपनी का ज़्यादातर रेवेन्यू आता है। तो यार इस कंपनी का जो यहाँ पर से कंज्यूमर, अ, प्लेटफॉर्म बिजनेस है उसी से कंपनी का ज़्यादातर रेवेन्यू आता हुआ नजर आ जाता है। एडवर्टाइजिंग सेगमेंट आप लोग बोल सकते हो। बाकी एंटरप्राइज प्लेटफॉर्म से भी इस कंपनी का सेकंड लार्जेस्ट मतलब थोड़ा बहुत रेवेन्यू आ जाता है। ठीक है, अभी यहाँ पर बात कर लेते हैं Affle India, इस कंपनी के अंदर करना क्या चाहिए टेक्निकल बेसिस के ऊपर। Affle India की बात करें तो ये कंपनी का शेयर यहाँ पर से अभी, अ, एक हज़ार सत्तर रुपये के आसपास ट्रेड होता हुआ नज़र आ जाता है। नीचे की तरफ इस कंपनी के अंदर एक हज़ार तीस रुपये का लेवल, नौ सौ अठारह रुपये का लेवल, इसी के साथ साथ छः सौ तैंतीस रुपये का लेवल है। ये कुछ लेवल्स है जहाँ पर इस कंपनी के शेयर में खरीदारी करने का मौका है। बिकवाली करना चाहते हो तो ग्यारह सौ पचास रुपये का पहला यहाँ पर लेवल आएगा जहाँ पर बिकवाली करने का मौका है। बारह सौ नब्बे रुपये का सेकेंड यहाँ पर लेवल है और पंद्रह सौ रुपये का लेवल है जहाँ पर आप लोग बिकवाली कर सकते हो। शॉर्ट टर्म के टारगेट्स आप लोगों को देखने को मिलेंगे। बाकी हमारे व्यूअर्स एंड सब्सक्राइबर जो आप लोग Affle India के अंदर इन्वेस्टेड हो तो मेरी तो यही सलाह है कि आप लोग इस कंपनी के शेयर में होल्ड एंड कंटिन्यू करके चलना। कंपनी का यहाँ पर से लिस्टेड पीयर की बात करें तो कोई भी शेयर मार्केट में कोई भी यहाँ पर लिस्टेड पीयर नहीं देखने को मिलता है। इस कंपनी का डायरेक्ट कॉम्पिटिटर शेयर मार्केट के अंदर कोई भी नहीं है।
इसका भी एडवांटेज इस कंपनी को मिलता हुआ नजर आ जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ ज़रूर से याद रखना। बाकी यार मेरी तो यही सलाह है, इन्वेस्टेड हो तो भाई होल्ड रखना, बस थोड़ा पेशेंस रखना पड़ेगा, कंपनी बढ़िया अपना बिजनेस चलाती हुई नजर आ जाती है, ठीक है। अभी यहाँ पर बात कर लेते हैं अगली कंपनी के बारे में। अगली कंपनी आ जाती है, एक मोनोपोली कंपनी है, multi commodity exchange of India. ये कंपनी यहाँ पर से ऑलमोस्ट ज़्यादातर 90% से ज़्यादा का जो मार्केट शेयर है वो होल्ड करती है कमोडिटी एक्सचेंज मतलब कमोडिटी ट्रेडिंग के अंदर। बाकी इस कंपनी का यहाँ पर कंसोलिडेटेड रिजल्ट आप लोगों के सामने प्रेजेंटेड है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर रिजल्ट को कंपेयर करेंगे, ये इस क्वार्टर का रिजल्ट है, ये पिछले क्वार्टर का रिजल्ट है, ये पिछले साल सेम क्वार्टर का रिजल्ट देखने को मिलता है। कंपनी के यहाँ पर सारी अमाउंट्स है वो रिजल्ट के अंदर लैक्स के अंदर बताई गई है, ठीक है। कंपनी की इनकम की बात करें, revenue from operation and other income को मिलाकर टोटल इनकम इस क्वार्टर के अंदर sixteen thousand three hundred sixty five lakh rupees का कंपनी का टोटल इनकम है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और कम, पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी के इनकम के अंदर एक अच्छा जंप देखने को मिल जाता है। बाकी इस कंपनी के एक्सपेंस की बात करें तो एम्प्लॉय की कॉस्ट एंड अलग अलग बहुत सारे एक्सपेंस को मिलाकर कंपनी का टोटल एक्सपेंस इस क्वार्टर के अंदर eleven thousand five hundred seventeen lakh rupees का टोटल एक्सपेंस है। जिस प्रकार से कंपनी की इनकम बढ़ी है उससे कई गुना ज़्यादा तेज़ी से कंपनी के एक्सपेंस बढ़ते हुए नज़र आ जाता है, जो एक कंपनी के लिए चिंता का विषय है। बाकी इस कंपनी के नेट प्रॉफिट की बात करें तो टैक्स एंड एक्सपेंशन आइटम काटने के बाद कंपनी ने three thousand eight hundred seventy nine lakh rupees का नेट प्रॉफिट जनरेट किया है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर कंपनी के नेट प्रॉफिट ज़रूर से कम हुआ है। बाकी पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी के नेट प्रॉफिट्स में थोड़ा बहुत बढ़ोतरी होता हुआ नजर आ जाता है। बाकी इस कंपनी के ईपीएस अर्निंग पर शेयर की बात करें तो वो यहाँ पर से seven point six two rupees पर ट्रेड हो रहा है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर कंपनी का ईपीएस है वो कम हुआ है। बाकी पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी की ईपीएस में बढ़ोतरी होती हुई नजर आ जाती है। ओवरऑल इस कंपनी का रिजल्ट मेरे हिसाब से भाई डिसेंट रिजल्ट है, ना यहाँ पर बहुत अच्छा ना बहुत बुरा, इस प्रकार का कंपनी का रिजल्ट है। बाकी यार मैं तो इस कंपनी के अंदर हमारे व्यूअर्स एंड सब्सक्राइबर को यही सलाह दूंगा कि यार जो यहाँ पर ये कंपनी का शेयर आने वाले समय में एक हज़ार रुपये के आसपास के लेवल्स के ऊपर आता है तो भाई इस कंपनी के अंदर खरीदारी करने का मौका है। बहुत ही अच्छा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन है, उससे आप लोग ऊपर थोड़ा एग्रेसिव इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो तो ग्यारह सौ सत्तर रुपये का लेवल है, ग्यारह सौ सत्तर रुपये के लेवल्स के ऊपर भी इस कंपनी के अंदर इन्वेस्टमेंट किया जा सकता है, ठीक है। बाकी यार ये लेवल्स को कंपनी का शेयर एक बार ब्रेकडाउन कर देगा, उसके बाद ये लेवल्स यहाँ पर ग्यारह सौ सत्तर को सत्तर के लेवल्स आप लोगों को ईजीली देखने को मिल जाएंगे। आप लोगों ने इस कंपनी के शेयर में शॉर्ट टर्म के लिए खरीदारी की थी तो आप लोगों का पहला टारगेट रहेगा अठारह सौ तीस रुपये का और दूसरा टारगेट रहेगा यहाँ पर दो हज़ार नब्बे।
रुपये का। ये दोनों टारगेट के ऊपर आप लोग प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हो शॉर्ट टर्म के लिए। बाकी Long Term के इन्वेस्टर इस कंपनी के अंदर खरीदारी करके बस होल्ड रखें। कंपनी थोड़ा टाइम लेगी पर ये कंपनी बढ़िया कंपनी है, Long Term में बढ़िया अच्छा रिटर्न कमा कर दे सकती है, ठीक है। हम यहाँ पर बात कर लेते हैं अगली कंपनी के बारे में। अगली कंपनी आ जाती है Relaxo Footwear. Relaxo Footwear की बात करें तो इस कंपनी का रिजल्ट आप लोगों के सामने प्रेजेंटेड है। सारी अमाउंट्स और रिजल्ट्स के अंदर करोड़ में बताई गई है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर रिजल्ट को कंपेयर करेंगे। ये इस क्वार्टर का रिजल्ट है, ये पिछले क्वार्टर का रिजल्ट, ये पिछले साल सेम क्वार्टर का रिजल्ट देखने को मिल जाता है। कंपनी की इनकम से शुरुआत करता है। Revenue from operation and other income को मिलाकर कंपनी का टोटल इनकम इस क्वार्टर के अंदर six hundred eighty five point forty five crore rupees का देखने को मिलता है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर कंपनी की इनकम है वो थोड़ी सी यहाँ पर बढ़ी है। बाकी पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी की इनकम में गिरावट आती हुई नजर आ जाती है। बाकी इस कंपनी के एक्सपेंस की बात करें तो purchase of stock in trade and अलग अलग यहाँ पर से कंपनी का रॉ मटेरियल का कॉस्ट एंड वो सारी चीज़ों को मिलाकर कंपनी का टोटल एक्सपेंस इस क्वार्टर के अंदर six hundred forty four point eighty seven crore rupees का देखने को मिलता है। पिछले क्वार्टर के मुका-, मु-, मुताबिक ही इस कंपनी का एकदम सेम टू सेम कंपनी का एक्सपेंस रहा है। बाकी इस कंपनी की थोड़ी इनकम बढ़ी है जिसकी वजह से कंपनी के ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन्स में बहुत ही कम थोड़ा सा इजाफा आता हुआ नज़र आ जाता है। बाकी इस कंपनी का यहाँ पर ओवरऑल आप लोग एक्सपेंस देखने जाओगे तो यार एक्सपेंस इस कंपनी का पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कम हुआ है। ओवरऑल इस कंपनी के नेट प्रॉफिट की बात करें तो टैक्स एंड एक्सपेंशियल आइटम काटने के बाद कंपनी ने यहाँ पर से 30.1 करोड़ रुपीस का नेट प्रॉफिट जनरेट किया है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर ऑलमोस्ट 8 करोड़ रुपीस का यहाँ पर बढ़ोतरी है और पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले ऑलमोस्ट 40 करोड़ रुपीस कंपनी का जो प्रॉफिट है, या आप लोग बोल सकते हो रेवेन्यू नेट प्रॉफिट है, वो यहाँ पर से कम होता हुआ नजर आ जाता है, जो एक चिंता का विषय है, ठीक है। बाकी ओवरऑल इस कंपनी का अर्निंग पर शेयर आप लोग देखने जाओगे 1.21 रुपीज़ पर ईपीएस ट्रेड हो रहा है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर बढ़ा है। बाकी पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कम होता हुआ नजर आ जाता है। ओवरऑल इस कंपनी का रिजल्ट मेरे हिसाब से अभी बहुत ही ज़्यादा बेकार है। अभी भी यार कंपनी को बहुत ज़्यादा अपने रिजल्ट के ऊपर अपने आप को यहाँ पर इम्प्रूव करने की ज़रूरत है रिजल्ट के मामले में। ओवरऑल इस कंपनी का रिजल्ट मेरे को कुछ खास अच्छा नहीं लगा है, ठीक है। अभी यहाँ पर बात कर लेते हैं इसका इम्पैक्ट कंपनी के शेयर के ऊपर कैसा पड़ेगा। तो देखो कंपनी के शेयर में एक चीज़ ज़रूर से बोलूँगा, बहुत ही अच्छे खरीदारी करने के लेवल्स आने वाले समय में आ सकते हैं। Relaxo Footwears अच्छा खासा मतलब बाटा इंडिया के बाद साथ ही साथ इस कंपनी का यहाँ पर मार्केट शेयर सबसे ज़्यादा है और ये कंपनी यहाँ पर से बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस किया है Long Term के अंदर। आप लोगों को मैं इसका प्रूफ भी मैं दिखाता हूँ। देखो ये कंपनी का आप लोगों के सामने 1 मंथ का कैंडल आप लोगों के सामने ओपन है, ठीक है। ये कंपनी ने कैसा रिटर्न दिया है वो आप लोगों को यहाँ से समझ में आएगा। आज से यहाँ पर आप लोग देखने जाओगे 2018 से ले लो, चलो 2018 नहीं 17 से ले लो, चलो 2017 से लेकर अभी तक 2022 तक का आप लोग रिटर्न देखने जाओगे तो यार कंपनी ने अपने शेयर होल्डर्स को बहुत ही बढ़िया रिटर्न कमा कर दिया है। ऑलमोस्ट 240 230 रुपये का शेयर तेरह सौ चौदह सौ रुपये पर पहुँच चुका था। तो यार अपने शेयर होल्डर्स को कंपनी ने पैसा बढ़िया बना कर दिया। अभी यहाँ पर से क्या सीन चल रहा है आप लोगों को सही से ही बताऊँ। अभी क्या सीन चल रहा है पता है, यहाँ पर से जो Relaxo Footwears या यहाँ पर आप लोग कैंपस देखने जाओ या बाटा की बात करो तो ये सारी कंपनियों के यहाँ पर जो ब्रांड वैल्यू है ना वो यहाँ पर से बहुत ज़्यादा कम होने की वजह से लोग इनके प्रोडक्ट्स यहाँ पर कम खरीदना परचेस करते हैं नाइकी नाइकी एडिडास एंड इन कंपनियों के कंपैरिजन में देखने जाओगे तो, ठीक है। तो यार इसीलिए ये सारी चीज़ें यहाँ पर दिक्कत आ रही है। आने वाले समय में कंपनी अपने ब्रांडिंग के ऊपर थोड़ा और ज़्यादा काम करती है तो मेरे को ऐसा लगता है और अच्छे अच्छे इस कंपनी के यहाँ पर आउटकम आ सकते हैं। बाकी यार मेरे को क्या लगता है इस कंपनी को लेकर वो आप लोगों को मैं बताता हूँ, कहाँ पर खरीदारी और कहाँ पर बिकवाली करने का मौका है वो आप लोगों को मैं दिखा देता हूँ। जो आने वाले समय में कंपनी का शेयर सात सौ पचास रुपये पर आता है तो आप लोग इस कंपनी के अंदर खरीदारी कर सकते हो। उससे नीचे कंपनी का शेयर ब्रेकडाउन देता है सात सौ पचास से, तो आप लोगों को यहाँ पर पाँच सौ नब्बे रुपये और पाँच सौ रुपये ये सभी लेवल्स के ऊपर इस कंपनी के अंदर इन्वेस्टमेंट करने की राय रहेगी। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि यार ये कंपनी के शेयर में पहली बार गिरावट आई है इतनी ज़्यादा। आप लोगों को यहाँ पर ऐसे ग्रोथ वाले जो कंपनियाँ होती है ना, अच्छा अच्छा रिटर्न यहाँ पर बहुत मीडियम टर्म में कमा कर देती है, पाँच साल दस साल के अंदर एकदम बहुत मल्टी बैगर रिटर्न कमा कर देती है। इन कंपनियों के अंदर जब गिरावट आती है ना तो भी यहाँ पर से अच्छी खासी गिरावट आती है, ठीक है। तो इससे आप लोगों को घबराने की ज़रूरत नहीं है। ये यहाँ पर से हो सकता है शॉर्ट टर्म में इस कंपनी के अंदर यहाँ पर थोड़ा बहुत गिरावट आए। बाकी यार मेरी तो यही सलाह है कि जो आप लोगों को यहाँ पर ये कंपनी का शेयर पाँच सौ रुपये पर मिलता है तो एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी मानकर इस कंपनी के अंदर इन्वेस्टमेंट करने का मौका है। पाँच सौ नब्बे रुपये का भी अच्छा लेवल है, ये दोनों लेवल्स के ऊपर इस कंपनी के अंदर खरीदारी करने की राय रहेगी। बाकी यार आप लोग बिकवाली करना चाहते हो तो करंट लेवल के ऊपर बिकवाली कर सकते हो। बाकी यार नौ सौ साठ रुपये का लेवल है, ग्यारह सौ चालीस रुपये का लेवल, बारह सौ पच्चीस रुपये और तेरह सौ पंचहत्तर रुपये का लेवल है, यहाँ पर बिकवाली करके चल सकते हो। शॉर्ट टर्म के टारगेट रहेंगे। बाकी यार एक चीज़ ज़रूर से बोलूँगा, Relaxo Footwears कंपनी बढ़िया है, Long Term में इस कंपनी के यहाँ पर शेयर को अपने पोर्टफोलियो में होल्ड करने की ज़रूरत है। बस आप लोग प्रॉफिट में हो लॉस में हो नो मैटर, इस कंपनी के शेयर को होल्ड एंड कंटिन्यू करके चला चलना। जो भी यहाँ पर से लॉस हो रहा होगा, शायद आप लोगों ने ऊपर के लेवल्स के ऊपर गलती से इन्वेस्टमेंट कर दिया है, तो आप लोगों को घबराने की ज़रूरत नहीं है। वापस से ये कंपनी का शेयर थोड़े टाइम के बाद बाउंस बैक ज़रूर से लगाएगा, ठीक है। तो ये था हमारा ओपिनियन इस कंपनी को लेकर। तो बस आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। गुड बाय गुड बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.